बहुजन समाज पार्टी से समाजवादी पार्टी का कोई लड़ाई नहीं है। लड़ाई हम अगर है तो भारतीय जनता पार्टी से है, क्योंकि वो संविधान विरोधी है। संविधान विरोधी ताकतों को हटाना ये हमारी समाजवादी पार्टी की प्राथमिकता है। सरकार में इन दलितों का, गरीबों का, पिछड़ों का जो जुल्म जाति अत्याचार हुआ है उसका हिसाब किताब हम सरकार बनने पर करेंगे। और संविधान को बचाने के लिए, आरक्षण को बचाने के लिए, लोकतंत्र की रक्षा के लिए ये दलित समाज, पिछड़ा समाज, गरीब समाज, संविधान को मानने वाला समाज, बाबा साहब को मानने वाला समाज, वो भाजपा को हटाना चाहता है। कि दस सीट पाने के बाद भी आपने गठबंधन तोड़ा, अगर सपा का लोग साथ ना देते, यादव समाज के लोग वोट ना देते, तो दस सांसद कैसे हुए, ये कैसे चुने गए?
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं national janmat. उत्तर प्रदेश में 2022 के चुनाव का बिगुल फूक चुका है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव बुंदेलखंड से लेकर पूर्वांचल या पश्चिम कहीं भी जा रहे हैं। बेतहाशा भीड़ तो उमड़ रही है, लेकिन वो भीड़ वोटों में कितनी परिवर्तित होगी? अखिलेश यादव 2022 के चुनाव से पहले पिछड़े और दलित वर्ग को क्या भरोसा दिला पाएंगे कि वास्तव में समाजवादी पार्टी अब बदल पाई है या नहीं? इस बदलाव के वाहक के रूप में जो बार-बार एक नाम आता है सामने, वो नाम है मिठाई लाल भारती जी। आज मेरे साथ में है। बाबा साहब वाहिनी का गठन हुआ, एक बड़ी घटना हुई उत्तर प्रदेश की राजनीति में कि समाजवादी पार्टी ने बाबा साहब वाहिनी का गठन किया और कांसीराम साहब के साथ काम करने वाले, मिशनरी समझे जाने वाले मिठाई लाल भारती जी को उसका अध्यक्ष बनाया। क्या लगता है, आप पूरा प्रदेश घूम रहे हैं, क्या वास्तव में दलित समाज के बीच में यह संदेश जा पाया कि अखिलेश जी अब बदल बदल चुके हैं?
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी का पहले तो धन्यवाद देना चाहता हूं कि जिन्होंने लोहिया जी का आंदोलन के साथ साथ बाबा साहब अम्बेडकर आंदोलन चलाने का फैसला किया और निश्चित रूप से बाबा साहब अम्बेडकर वाहिनी बनने के बाद पूरे प्रदेश के दलित समाज में एक मैसेज किया और भरोसा किया कि माननीय अखिलेश यादव जी बाबा साहब का आंदोलन को चलाएंगे। और यही कारण है कि भरोसा हुआ है तो पूरा प्रदेश का जो दलित समाज है संविधान को बचाना चाहता है, संविधान को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी को हटाना चाहता है। और उनको लगा है कि भाजपा को उत्तर प्रदेश में कोई हटा सकता है तो सिर्फ और सिर्फ श्री अखिलेश यादव हटा सकते हैं, क्योंकि सीधा लड़ाई है सपा और भाजपा की। इसलिए जो दलित समाज, जो बहुजन समाज पार्टी का जो मतदाता है, जो बेस वोट है, उसको भी लगा है कि कहीं ना कहीं माननीय अखिलेश यादव जी समाजवाद माननीय अखिलेश यादव जी भारतीय जनता पार्टी को रोक पाएंगे। इसलिए भाजपा को रोकने के लिए दलित समाज का भारी संख्या में पलायन हो रहा है।
नाराजगी बहन जी से नहीं है, बहुजन समाज पार्टी से समाजवादी पार्टी का कोई लड़ाई नहीं है। लड़ाई हम अगर है तो भारतीय जनता पार्टी से है, क्योंकि वो संविधान विरोधी है। संविधान विरोधी ताकतों को हटाना ये हमारी समाजवादी पार्टी की प्राथमिकता है। और संविधान को बचाने के लिए, आरक्षण को बचाने के लिए, लोकतंत्र की रक्षा के लिए ये दलित समाज, पिछड़ा समाज, गरीब समाज, संविधान को मानने वाला समाज, बाबा साहब को मानने वाला समाज, वो भाजपा को हटाना चाहता है।
बीजेपी को हटाना इतना जरूरी है क्यों? मतलब क्या दलित समाज को तकलीफ है कि बीजेपी को हटाने के लिए वो सपा को वोट दे देगी?
भारतीय जनता पार्टी पहले तो संविधान समीक्षा की बात करती है, संविधान के धज्जियाँ उड़ाई जा रही है। संविधान में जो बाबा साहब आम्बेडकर ने जो हमें अधिकार दिया है, चाहे दलित को चाहे पिछड़े को, वो अधिकार लागू नहीं हो रहा है। संविदा पर नियुक्ति की जा रही है, जबकि संविदा पर कोई आरक्षण नहीं है। प्राइवेट सेक्टर से काम हो रहे हैं, उसमें भी आरक्षण नहीं है। आउटसोर्सिंग से काम हो रहे हैं, उसमें भी आरक्षण नहीं है। आरक्षण को कुचला कुचला जा रहा है, एक तरह से आरक्षण पर डाका डाला जा रहा है। उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की जो भर्ती आया, पूरा प्रदेश जानता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती में आरक्षण का घोटाला हुआ है। और उनहत्तर हज़ार शिक्षक कर्मी ये अपनी मांग कर रहे हैं कि हमारे साथ न्याय मिले, तो न्याय की मांग करने वालों पर लाठीचार्ज बरसाया जा रहा है, लाठी खा रहे हैं। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक कर्मियों को भी भरोसा हुआ है माननीय श्री अखिलेश यादव जी पर कि जब इनकी सरकार बनेगी तो हमें न्याय मिलेगा। छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस पर माननीय अखिलेश यादव जी वहाँ मुख्य अतिथि के तौर पर मौजूद थे और वहीं उनहत्तर हज़ार शिक्षक कर्मी अपना झंडा बैनर लेकर के अपनी मांग कर रहे थे। तो माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा था कि इनको संविधान पर भरोसा है, इसलिए हमारे पास आए हैं, इसलिए कहीं न कहीं भरोसा हुआ है। इसलिए माननीय अखिलेश यादव जी के साथ दलित, पिछड़ा, गरीब, मजदूर, किसान, व्यापारी, सर्व समाज के लोग, सर्व समाज के लोग जो भाजपा को हटाना चाहते हैं वो श्री अखिलेश यादव के साथ आना चाहते
ये भरोसा कैसे लोगों के अंदर तक जाएगा कि जब आप होंगे तो संविधान खतरे में नहीं होगा? कैसे भरोसा दिलाएंगे?
हैं। बिल्कुल भरोसा करना पड़ेगा, अब भरोसा है ही, क्योंकि उस लाइन पर माननीय अखिलेश यादव चल दिए हैं जहां समाजवादी पार्टी में जहां बाबा साहब की बात कभी नहीं होती थी और बाबा साहब का नाम वाहिनी बन गया, इसलिए समाज को भरोसा हो गया कि हमारी बात होगी और बात हो भी रही है। दूसरा, राष्ट्रीय दर्जे के साथ भी जो भेदभाव हुआ, जब मुख्यमंत्री के कुर्सी से जब हटे तो जो गंगा जल से धोया गया, जो शुद्धिकरण किया गया, तो उनको भी धक्का लगा है, उन्हें भी तकलीफ है कि जिसके पिता रक्षा मंत्री रहे हों, जिनके पिता कई बार प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हों, एक बड़े नेता देश के, उनके अच्छा स्वयं में माननीय अखिलेश यादव जी प्रदेश के मुख्यमंत्री, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, जब इनका घर धोया जा सकता है तो बाकी दलितों का, अति पिछड़ों के साथ क्या होता रहा होगा और आगे क्या होगा, इससे अंदाजा लगा जा सकता है। तो इसलिए बहुत बड़ा बदलाव है।
अच्छा, जैसे पहले की सरकारों पर एक आरोप लगते रहे हैं कि बैकवर्ड की कुछ जातियां खुद दलितों पर अत्याचार करती रहीं, उनके साथ मारपीट करती रहीं, ये भरोसा तो दिलाना होगा ना इस बार समाजवादी पार्टी को कि इस बार हम सत्ता में होंगे तो दलितों के साथ इस तरह का अन्याय नहीं होगा।
इसी देश में दो पार्टियां ऐसी है, एक सांपनाथ एक नागनाथ। एक कांग्रेस है सांपनाथ, दूसरा है भाजपा नागनाथ। ये दोनों अत्याचार किए हैं। वोट डालो राज करो का नीति अपनाए हैं। 2017 के चुनाव के बाद चाहे सपा का समर्थक हो चाहे बसपा का समर्थक हो, इनके अंदर भारी बदलाव आया। 2019 गठबंधन हुआ, गठबंधन बाद में हुआ। 2017 के चुनाव के बाद जब माननीय अखिलेश यादव जी का जब घर धोया गया था, जब दलितों पर अत्याचार हुआ, पिछड़ों पर अत्याचार हुआ, तो कोई कहने नहीं गया। जो गांव की जनता है, गरीब पिछड़ा दलित समाज, ये आप अपने आप गठबंधन करना शुरू कर दिया गांव में। और वो मैसेज 2019 में आ गया और 2019 में गठबंधन हुआ और गठबंधन हुआ, गठबंधन टूट भी गया। लेकिन हमें तकलीफ है कि गठबंधन नहीं तोड़ना चाहिए था। जहां आदरणीय बहन जी ने कहा था प्रेस वार्ता में ये गठबंधन लंबा चलेगा, 2022 तक चलेगा, लेकिन बीच में कौन सी उनकी परेशानी आ गई या आपने गठबंधन तोड़ दिया। जबकि 2014 में बहुजन समाज पार्टी के एक भी सीट नहीं थी और समाजवादी पार्टी से गठबंधन जब हुआ तो 0 से 10 पहुंच गया। 10 पहुंचने के बाद भी आपने गठबंधन तोड़ दिया और आरोप भी लगा दिया कि सपा के लोगों ने साथ नहीं दिया, जाति का भी नाम ले लिया कि यादवों ने साथ नहीं दिया। मेरा सिर्फ इतना दर्द है, तकलीफ है और, और सवाल भी है कि भाई 10 सीट पाने के बाद भी आपने गठबंधन तोड़ा, अगर सपा का लोग साथ ना देते, यादव समाज के लोग वोट ना देते, तो 10 सांसद कैसे हुए, ये कैसे चुने गए? आपको आरोप नहीं लगाना चाहिए। आप गठबंधन भले तोड़ दें, लेकिन आरोप लगाना और गलत आरोप लगाना, यही कारण है कि पूरे प्रदेश में दलित समाज के अंदर एक मैसेज खो गया कि भाई जिस अखिलेश यादव जी को वजह से, जिस सपा के लोगों की वजह से बहुजन समाज पार्टी की 10 सीट हो गई, उसके बावजूद भी गठबंधन तोड़ना और गलत आरोप लगाना, ये किसी को गले से नीचे नहीं आया। ये तकलीफ में लोग हैं। आज भी जो, जो गरीब समाज है इस बात को सवाल करता है कि गठबंधन क्यों टूटा, तोड़ना नहीं चाहिए था। ये गठबंधन सिर्फ गठबंधन नहीं था, बल्कि बाबा साहेब आम्बेडकर लोहिया जी के विचारों का आंदोलन था। इस आंदोलन से भारतीय जनता पार्टी आरएसएस में खलबली मच गई थी और चुनाव चला था उसी समय भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेताओं का बयान था कि चुनाव खत्म होते ही गठबंधन टूट जाएगा।
नहीं, लेकिन अगर इंटरनल लोग आपस में साथ आ गए थे तो उसका असर क्यों नहीं दिखा? चुनाव के रिजल्ट क्यों नहीं बहुत अच्छे रहे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आरएसएस की ऐसी बड़ी साजिश हुई कि पूरे गठबंधन को तीन जातियों को गठबंधन दिखाया गया। ये गठबंधन तो सिर्फ दलित, यादव, मुसलमान का है और बाकी जातियाँ
नहीं नहीं, हम मतलब पार्टी से भी चूक हुई, पार्टी भी ये, ये बात नहीं कह पाई कि हम सारे लोगों को लेकर एक साथ चल रहे हैं। मैं तमाम ऐसे उस समय बड़े अधिकारियों से मिलता था जो कुछ दो खास जातियों से आते हैं, वो यही गिनाते ही थे हमको, हम गिना ही नहीं पाए कि प्रजापति हमारे साथ में है, ना ही हमारे साथ में। ये चूक हुई है,
कहीं ना कहीं चूक हुआ है और चूक हुआ तो परिणाम भी सामने है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। अब अंतर आएगा,
लेकिन अब अब तो भारी अंतर आएगा, इतना अंतर आएगा कि सामने 2022 के चुनाव में प्रचंड बहुमत की सरकार बनने जा रही है और सिर्फ एक ही कारण है, संविधान विरोधी ताकतों को प्रदेश से हटाना।
आएगा। नौकरी पेशा लोगों में जो बदलाव है वो गांव के स्तर पर भी, आप तो पूरा प्रदेश घूम रहे हैं,
गांव की जनता बोल रही है, गांव की जनता बोल रही है कि हमें बदलाव करना है, हमें नहीं चाहिए भाजपा।
बोल रही है।
कोरोना काल में जिस तरह से मजदूरों के साथ जो हुआ, जिनको मजदूरों को हजारों हजारों किलोमीटर पैदल चलना पड़ा, सरकार ने उनके लिए कोई इंतजाम नहीं किया, कोई व्यवस्था नहीं किया। कितने लोग दुनिया से अलविदा हो गए कोरोना काल में, इनके पास कोई व्यवस्था नहीं, केवल हवा हवाई रहा, केवल लोगों का धन इकट्ठा किया गया। धन इतने बड़े पैमाने इकट्ठा किया गया, यहाँ तक कि केंद्र की सरकार ने बीस हज़ार करोड़ का बजट दिया, लेकिन बजट का पता नहीं चला। लेकिन मैं कहूँगा कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने कोरोना काल में गरीबों को मदद किया और खूब मदद किया। समाजवादी पार्टी ने पूरे प्रदेश के हर जिले में गरीबों का कोरोना काल में मदद किया।
एक आरोप लगता है कि दलितों की जब हत्याएं होती हैं तो उस तरीके से समाजवादी पार्टी मुखर नहीं दिखाई देती।
ऐसा नहीं है। अभी इलाहाबाद में घटना हुआ, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने मुझे भेजा, तत्काल भेजा, मैं गया। गोरखपुर में घटना हुई, मैं वहाँ गया। जहाँ जहाँ घटना हो रही है प्रदेश राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने गंभीरता से लिया, एक प्रतिनिधिमंडल लेकर के भेजा कि जाओ आप मुझे रिपोर्ट दो, मैंने रिपोर्ट भी दिया। उन्होंने ये भी कहा है कि सरकार से उम्मीद मत करो कि न्याय मिलेगा, लेकिन अगर हमारी सरकार 2022 में समाजवादी सरकार बनेगी तो हम न्याय करेंगे।
मतलब पूरी तरीके से अब ये भरोसा दिला सकते हैं आप कि बदलाव दिखेगा।
हाँ, उन्होंने कहा है कि समाजवादी सरकार में अगर इस सरकार में, भाजपा के सरकार में अगर न्याय नहीं मिल रहा है तो समाजवादी सरकार में इन दलितों का, गरीबों का, पिछड़ों का जो जुल्म जाति अत्याचार हुआ है उसका हिसाब किताब हम सरकार बनने पर करेंगे।
त्रिस्तरीय आरक्षण और प्रमोशन में रिजर्वेशन, ये दो दाग ऐसे हैं जिनको धुलना पड़ेगा। इनके लिए भी कुछ उम्मीद है कि कुछ बदलाव दिखेगा,
बहुत बड़ा बदलाव होगा, कुछ हटकर भी फैसला लेना होगा तो माननीय राष्ट्रपति जी फैसला लेंगे, ऐसा उन्होंने भरोसा दिलाया है।
क्योंकि ये दोनों महत्वपूर्ण विषय थे आरक्षण को लेकर।
माननीय राष्ट्रपति जी ने बामसेफ के लोगों के साथ बैठ करके उन्होंने भरोसा दिलाया है कि मुझे इस संबंध में कुछ हटकर भी फैसला लेना होगा तो महत्वपूर्ण फैसले लिए जाएंगे और प्रमोशन का काम भी किया जाएगा।
अच्छा, बहुत सारे लोग जानना चाहते थे कि जो बाबा साहब वाहिनी का गठन हुआ है, इसमें सिर्फ एससी समाज के लोग होंगे या ओबीसी वर्ग के लोग भी जोड़े जाएंगे?
बाबा साहब के मानने वाले लोगों को रखा जाएगा, चाहे एससी का हो, चाहे ओबीसी का हो, चाहे माइनॉरिटी का हो। जो बाबा साहब को मानते हैं, जो संविधान को मानते हैं, वो हमारे बाबा साहब वाहिनी में पदाधिकारी बनेंगे। उनका
मिठाई लाल भारती जी का कहना है कि निश्चित तौर पर समाजवादी पार्टी में भी बदलाव हुआ है और लोगों को भरोसा जताना चाहिए कि जब वो होंगे तो संविधान खतरे में नहीं होगा। आप एक परिवर्तन के वाहक हैं, लोग आपकी तरफ आशा भरी नजरों से देख रहे हैं, तो हम उम्मीद करते हैं कि आपकी टीम में भी बाबा साहब को मानने वाले लोग होंगे और वही आगे जाके इस बदलाव के वाहक भी बनेंगे।
बिल्कुल बदलाव होगा। लोहिया जी का आंदोलन चलेगा और बाबा साहब का भी आंदोलन चलेगा। साइकिल में दो पहिया होता है, एक बाबा साहब का है, दूसरा लोहिया जी का है। और सरकार चलेगी तो लगेगा कि सरकार चल रही है और साथ साथ आंदोलन भी चलेगा, आंदोलन भी चल रहा है, ऐसा महसूस होगा, लोगों को राहत मिलेगा। और माननीय राष्ट्रपति जी तो खुले मंच पर कहा है कि हमने मांग किया है कि जनगणना कराओ, जाति जनगणना, और भारत की सरकार नहीं करा रही है। तो उन्होंने कहा प्रदेश की सरकार बनेगी तो हम जनगणना कराएंगे, और जनगणना जब होगा तो सबके साथ न्याय मिलेगा, सबका हक मिलेगा, सबका अधिकार मिलेगा। उसमें कोई आरोप नहीं लगा सकता कि हमारे खिलाफ हमारे खिलाफ ऐसा हो गया या हमारे साथ अन्याय हो गया, कोई आरोप ही नहीं लगाएगा। तो जाति जनगणना कराने की मांग, ये राष्ट्रपति जी का फैसला अति सराहनीय है, उनका मैं अभिनंदन करता हूँ।
बातचीत के लिए शुक्रिया।
धन्यवाद।